वहीं पूर्व सीएम हरीश रावत ने बजट सत्र के गैरसैंण में न होने को लेकर नाखुशी जाहिर की और देहरादून स्थित गांधी पार्क में एक घंटे का मौन रखकर विरोध भी जताया। इस दौरान उन्होंने राज्य सरकार पर जमकर निशाना भी साधा। तो uttarakhand विधानसभा का बजट सत्र शुरू होने के बाद जो विपक्ष है वो बेहद गुस्से में है। गैरसैंण में सत्र न होने को लेकर वे नाखुश हैं। इसी के चलते गांधी पार्क में मौन व्रत रखकर विरोध जताया गया।
ये जो गैरसैंण में ठंड लगेगी इसलिए बजट सत्र नहीं किया जा रहा है। ये विधानसभा का अपमान है जिसने प्रस्ताव पारित किया था कि गैरसैंण में बजट सत्र होंगे। ये हिमालयी राज्य की अवधारणा जिसके साथ संसद ने इस राज्य को अस्तित्व में लाने का फैसला किया, उस फैसले का भी अपमान है। ये हिमालय का अपमान है, हिमालय का स्वभाव है। बर्फ भी गिरेगी, ठंड भी होगी, हवाएं भी चलेंगी, पहाड़ियां भी होंगी, जंगल भी होंगे, ये सब हिमालय का, ये तो हिमालय की अवधारणा की जो सोच है, हिमालय का जो अस्तित्व है, ये उसका भी अपमान है। और गैरसैंण में किया तो कुछ नहीं, बल्कि गैरसैंण के नाम से जो है हिमालय की भी का भी अब अपमान किया जा रहा है। तो उस अपमान के विरोध में जो है मेरा ये मौन उपवास जो है बारह ग्यारह बजे से विधानसभा बैठी होगी, इसलिए मैंने दस बजे से ही जो है व्रत, उनको सद्बुद्धि आए कि भविष्य में ऐसा न करें और इसको स्पष्ट करें राज्य के लोगों के सम्मुख कि भविष्य भविष्य में गैरसैंण में ही बजट सत्र हो।